Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में नई वैकेंसीज की डिस्कस करने वाला हूं। एक मेट्रो रेलवे प्रोजेक्ट से वैकेंसीज रिलीज़ की गई है। मेट्रो रेल प्रोजेक्ट ये बिल्कुल यूपीएल की तरह काम करती है, लेकिन यूपीएल है कि वो एनटीपीसी एंड रिलायंस का जॉइंट वेंचर है। और इस जो वैकेंसीज के बारे में बताने वाला हूँ, क्यूलिस है जो कि हैदराबाद है, यानी कि मेट्रो रेल ट्रांसपोर्ट सिस्टम में ये वर्क करती है, इनकी खुद की मेट्रो प्रोजेक्ट चलती है। तो यहीं से रिक्रूटमेंट आउट की गई है गाइस, और ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ये जॉब्स की वैकेंसी है, कैसी रहने वाली है, यहाँ पर बिल्कुल फ्रेशर आराम से अप्लाई कर सकता है। तो थोड़ा सा ध्यान से वीडियोस को देखिएगा, क्योंकि डीपली वाइज मैं बताने वाला हूँ यहाँ पर कैसे अप्लाई करना है, क्या क्वालिफिकेशंस मांगी गई है और कौन से क्वालिफिकेशंस वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो कुछ रिलेवेंट यहाँ पर मैं अपडेट आपको देने वाला हूँ, तो वीडियोस को चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलते रहे। तो गाइज ये इनका ऑफिशियल वेबसाइट है, देख सकते हैं Keolis Hyderabad डॉट कॉम। ये एक प्राइवेट कंपनी है, ऑथराइजेशन कंपनी है प्राइवेट। ये थ्रू क्या करती है कि जो हैदराबाद मेट्रो है इस पे प्रोजेक्ट का वर्क चल रहा है और इसी के रिगार्डिंग यहाँ पर मैन पावर की कमी है और ये रिक्रूटमेंट आउट की गई है। पोस्ट मेंटेनर की होने वाली, यानी कि पोस्ट आपकी रहने वाली वो मेंटेनर की बहुत ही अच्छी खासी पोस्ट होती है गाइस, ये ध्यान रखना। अब इसमें डिस्क्लोज नहीं है कि कितनी पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आउट की गई है, एक हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ जो भी है, लेकिन कुछ पोस्टें हो सकती है जिसका भी अंदाज़ा भी नहीं लगा जा सकता। गवर्नमेंट तो है ना गाइस, ये तो बिल्कुल प्राइवेट है, तो ये सब में वैकेंसी बहुत ही कम डिस्क्लोज की जाती है। बाकी बात, बाकी बात मैं प्राइवेट की अपडेट देता हूँ और काफ़ी सारे आप लोगों ने ही रिक्वेस्ट की है सर प्राइवेट जॉब्स की अपडेट हमें चाहिए, गवर्नमेंट की तो आपको ऑलरेडी मिलती है। तो एक बार फिर से कमेंट करो गाइस जिन्हें पता ना हो कि प्राइवेट की इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए या नहीं चाहिए। देखिए मैं सेलेक्टेड करता हूँ कि कंपनी कैसा हो, देन अच्छी कंपनी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है, चाहे जहाँ से भी ले, मैं देने की आपको पूरी कोशिश करूँगा। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है और पब्लिक नोटिफिकेशन में ही लिखा गया है we are hiring Keolis Hyderabad March M Keolis Hyderabad M R T S. Then यहाँ पर रिक्रूटमेंट देख सकते हैं, want to be part of the world leaders in shared mobility, यानी कि इनके साथ शेयर होती है, give a rapid pace to your career. Then यहाँ पर मेंटेनर की रिक्रूटमेंट, मेंटेनर वही है क्योलिस हैदराबाद जो आपका एम आर टी एस है ना, मास रैपिड ट्रांसिट सिस्टम, यहीं से यही प्रोजेक्ट ही एक वर्क करती है टोटली ट्रांसपोर्टेंस का। यहाँ पे एलिजिबिलिटी डिस्कस की गई है, आप देख सकते हैं क्वालिफिकेशन डिग्री या फिर डिप्लोमा होनी चाहिए in mechanical, electrical, electronics, electronics, communication, telecommunication सब अप्लाई कर सकते। देखिए बात रही कि यहाँ पर मेंटेनर की वैकेंसी है और आईटीआई का जिक्र नहीं किया गया है। ऑलमोस्ट आईटीआई वालों के लिए ही मेंटेनर की पोस्ट होती है, बट आ, क्या कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर प्राइवेट कंपनी है, गवर्नमेंट तो है नहीं, आईटीआई का जिक्र नहीं किया गया है। लेकिन आईटीआई प्लस अगर आपने डिप्लोमा कर रखी है तो आप बिल्कुल यहाँ पर आप जा सकते हैं। जितने भी लेटरल एंट्री वाले हैं, आईटीआई प्लस डिप्लोमा आपने किया है, आप बेझिझक जाएँ। मैं ऑल कैंडिडेट से रिक्वेस्ट भी बोल रहा हूँ और बता भी रहा हूँ। पासिंग डिग्री आप देख सकते हैं 2019, 20, 2021 का पास आउट डिग्री है आपके पास।
आप बिल्कुल एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। तो ये एलिजिबिलिटी पता चल गई होगी कैसे अप्लाई करना है। उससे पहले टोटली हम डिस्कशन देख लेते हैं कि आपकी क्या होने वाली है डिटेल नोटिफिकेशन। तो ये रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन है, पोजीशन रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर बताया जा रहा है, सिस्टम ऑल the time क्या क्या होने वाली है, ऑर्गेनाइजेशन। तो ये परमानेंट इमीडिएट और ये डिपेंड करता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। अगर आप जाओगे तभी पता चलेगी ये परमानेंट जॉब है क्या एक प्रोजेक्ट वाइज ही जॉब आपको मिलेगी। यहाँ पर किसमें किसमें रखा जाएगा, सर्वे सिस्टम वगैरह में, ये आप देख सकते हैं, जनरल इन्फॉर्मेशन है। अब इसमें एज लिमिट की बात नहीं किया गया, आप 18 प्लस एज वाले हैं आप जाएं। Your present place जो आपको प्लेस की जाएगी, देख सकते हैं इस posting as Hyderabad metro rail, तो यहाँ पर की जाएगी, यानी कि गवर्नमेंट से इन लोग का टाइप होता है। याद रखना कि प्राइवेट कंपनी प्राइवेट है, ये सब जो लीड करती है एक कॉन्ट्रैक्ट के तौर पे, लेकिन जो गवर्नमेंट में ही आपको जो ट्रेनिंग वगैरह काम वगैरह मिलने वाली है, तो वो एक गवर्नमेंट प्रोजेक्ट है कि स्किल्स एंड एक्सपीरियंस जो यहाँ पर रखी गई है, आप देख सकते हैं ये सब एक्सपीरियंस में यहाँ पर डिमांड, बट कुछ भी मेजर नहीं है। आप फ्रेशर अप्लाई करो आप आराम से। यहाँ पर education and professional qualification, technical diploma, mechanical, electrical, electronics और इलेक्ट्रॉनिक्स, टेलीकम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन सब जाना। आपने डिग्री कर रखी है डिग्री भी जाओ, आईटीआई प्लस डिप्लोमा की रखी है आप भी जाओ। तो ये सारे डिस्कशन है, ज़्यादा कुछ इस पर मेंशन नहीं है। एग्ज़ाम यहाँ पर आपका जो है रिटन टेस्ट, इंटरव्यूज़ के ज़रिए यहाँ पर सिलेक्शन होने वाला है। तो इसके रिगार्डिंग कुछ देखिए, इसमें मेट्रो प्रोजेक्ट है, सैलरी भी अच्छी खासी मिलती है गाइस, सैलरी आपको इसमें कम नहीं मिलेगी, ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार प्लस आपको सैलरी मिलेगी। अब आप बोलोगे पंद्रह हज़ार ज़्यादा सैलरी थोड़े ना है, तो प्राइवेट कंपनी में ज़्यादा है, पंद्रह हज़ार यहाँ पर बीटेक वालों को स्टार्टिंग में नहीं मिलती है गाइस, याद रखना, कंप्यूटर साइंस वालों को भी नहीं मिलती। तो इतनी सैलरी अगर मिल रही है आराम से, क्योलिस जो एम आर टी एस अच्छा सैलरी देती है, क्योंकि प्रीवियस वैकेंसीज भी यहाँ पर मेंटेनर की पहले निकल चुकी है, बहुत पहले भी वैकेंसीज यहाँ पर निकाली गई है। और ये मत समझना कि हैदराबाद है तो हैदराबाद वाले ही एलिजिबल होंगे, सभी जाओ, ये प्राइवेट कंपनी है, गवर्नमेंट नहीं है, आ, लोकल कैंडिडेट वगैरह से कोई भी इन लोग का फ़र्क नहीं पड़ता है। आप आराम से जाओ, पहले अप्लाई करो, उसके बाद देखो क्या जाता है। अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पे ब्लू कलर का आपको बटन दिख जाएगा, click here to share your CV, तो इस पर क्लिक करोगे तो आपको पे शेयर सीवी शेयर करना होता है, यानी कि आपकी जो रिज्यूमे है, तो रिज्यूमे पर्सनल में क्या होता है, आजकल की डेट में अगर जॉब्स करनी है ना तो बहुत सारी चीज़ें आपको खुल से एबिलिटी करके रखना होगा। पहला लिंक्डइन में प्रोफाइल जनरेट करो, नौकरी डॉट कॉम में करो, ये सब चीज़ें करके रखो, अपना एक प्रोफेशनल रिज्यूम तैयार करो। ये नहीं कि जैसे मन, मन, मन किया वैसे बना दो। देखिए कहीं पर भी जॉब अप्लाई करोगे ना तो सबसे पहला आदमी जो एचआर होता है, जो इंटरव्यूअर होते हैं, वो सिर्फ आपका रिज्यूम देखेगा सबसे पहले। अट्रैक्टिव होना चाहिए, यानी कि पहले जो है ना, समझो कि एक सुंदर होनी चाहिए, उस तरह बनाओ भी रिज्यूम कि अगर कोई देखे भी ना तो लगे कि नहीं भैया इसको पहले मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब ऐसे ही नॉर्मल पेपर में लिख दोगे या फिर नॉर्मल जैसा बनाओगे तो पहले देख कर रिजेक्ट कर देते हैं, चाहे आपके पास कितना भी एक्सपीरियंस हो। ओके, तो ये एक चीज़ याद रखना कि अपनी प्रोफेशनल रिज्यूम क्रिएट करो एंड वही चीज़ यहाँ पे आपको सेंड करनी है। और इस में सब्जेक्ट में लिख देना जॉब्स अपॉर्चुनिटी और हायरिंग, ये सब चीज़ें मेंटेनर की पोस्ट के लिए। उसके बाद यहाँ पे अपना नाम वगैरह पूरा डिटेल्स लिखना, then resume send करना। तो ये सब चीज़ें प्रोफेशनल होती है, सेंड करने का भी एक तरीका होता है, तभी आपकी रिज्यूमे को शॉर्टलिस्टेड किया जाता है। ये नहीं कि हर जगह आप रिज्यूम सेंड करो लेकिन आपको बुलाया ना जाए तो आप बोलो सर हमको बुलाया नहीं किया। तो उसके लिए सब कुछ एक सिस्टम होता है, बढ़िया सिस्टम से करो। इसी में ये ऑफिशियल मेल है इनका, आप देख सकते हैं। Then यहाँ पे आपको सेंड करनी है। अगर आपको शॉर्टलिस्टेड किया जाता है, आपको कॉल मैसेज के द्वारा यहाँ पे इन्फॉर्मेशन की जाएगी, आपको इंटरव्यूज वगैरह के लिए आना है। तो ये डिटेल्स है, सारी चीज़ें मैंने बता दी है। आप बाकी बात आपकी मर्ज़ी, आपको अप्लाई करना है या कैसी करनी है, कुछ डिस्कशन हो तो आप बेझिझक कमेंट करें, आपकी टोटली हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी। ओके, होपफुली गाइस वीडियो इस पर लगी हो, please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।